नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। बिहार शिक्षक भर्ती में सभी स्टेट को अलाउ कर दिया गया है। तो एक सबसे बड़ा प्रश्न जो बच्चों का पूछा जा रहा है, जैसे मैंने वीडियो डाला कि आप सभी लोग अब आवेदन कर सकते हैं बिहार शिक्षक भर्ती में, सभी के लिए दरवाजे खोल दिए गए हैं सभी स्टेट वालों के लिए। तो एक सबसे बड़ा प्रश्न आप सभी को तंग कर रहा है, क्योंकि इससे पहले एक नोटिस आया था लेकर CTET के कट ऑफ मार्क्स से, तो इन पर बच्चों का सबसे ज़्यादा कमेंट आया है कि सर क्या मेरे बयासी मार्क्स, तिरासी मार्क्स फीमेल कैंडिडेट हैं तो क्या हम फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं बिहार में? तो इसका जवाब आप लोग देख लीजिए, मैं बता दे रहा हूं कि क्या इसके तथ्य हैं, क्या चेंजेस हो सकते हैं। क्योंकि देखो बिहार शिक्षक भर्ती जब से नोटिफिकेशन निकला है एक के बाद एक चेंजेस देखने को मिला। पहले कहा गया बीटेक वाले नहीं भर सकते हैं, फिर उसको भी प्राइमरी में ला दिया गया, वो भी आपका हटा दिया गया। फिर अदर स्टेट वालों को बैन किया गया था तो वो भी आज समाप्त हो गया। इसी तरह से आपके कई जो नाइन टेंथ के लिए थे उसमें भी संशोधन किए गए। तो ऐसा नहीं है, चीजें बदल रही हैं और बदलाव हो सकता है। अगर हम बात करें जो ये नोटिस निकला निकाला गया था, इसमें यही कहा गया था कि जैसे बिहार टेट होता है, क्योंकि देखो जाहिर सी बात है, कॉमन सी बात है कि बिहार में वही लोग फॉर्म भर पाएंगे जो CTET दिए होंगे। बिहार टेट तो आप लोग देने नहीं जाओगे अदर स्टेट वाले, तो अदर स्टेट वाले जो लोग CTET क्वालिफाई होंगे, ठीक है, वही लोग फॉर्म भरेंगे और वो भी किसके टीचर बनेंगे, एक से लेकर पांच तक के प्राइमरी के टीचर बनेंगे। अब इनमें थोड़ा सा दिक्कत आ गया जिन बच्चों के CTET के नंबर कम है। अब जनरल जो कैंडिडेट है, मैं एक बात बता रहा हूं, सपोज करिए आपको तो कोई बिहार में आरक्षण मिल नहीं रहा है, तो जब आपको आरक्षण नहीं मिल रहा है तो चाहे यहां की कोई फीमेल हो, चाहे यहां का कोई मेल कैंडिडेट हो, चाहे अब वो मेल में ओ बी सी हो, एस सी हो, एस टी हो, मतलब आप जनरल हो, एस सी हो, एस टी है, ओ बी सी हो, किसी भी स्टेट का, जब आप बिहार में जाओगे तो बिहार के किस कैटेगरी में आओगे, वो हर जगह होता है, यूआर के कैटेगरी में आओगे, अनरिजर्व के कैटेगरी में आओगे आप, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि आपको जब यूआर के कैटेगरी में आओगे तो दो चीजें हो सकती हैं कि आपका जो CTET का क्वालिफाइंग मार्क्स है वो यूआर का लिया जाए, मतलब नब्बे मार्क्स आपका लाना जरूरी रहेगा, मतलब साठ परसेंट आपका मार्क्स होना चाहिए इसमें, ठीक है, ये है होना चाहिए। यही अभी जब क्लियरिफाई नहीं है तो यही है, लेकिन मेरा यही कहना है कि सभी लोग फॉर्म फिल कर दो, संशोधन होता रहेगा इनके में बिहार में, ठीक है। तो कल का कोई पता चले आपका नोटिस वोटिस ऐसा ना आ जाए कि फिर आप पछताओ कि सर हमने फॉर्म नहीं फिल किया। तो जिनके भी ऐसे मार्क्स हैं जो मैं बता दे रहा हूं उसके अकॉर्डिंग आप फॉर्म फिल कर देना। वैसे रूल्स तो यही कहता है कि आप जो मतलब जो अदर स्टेट्स के हैं जब बिहार में जाएंगे तो as a you are treat होंगे, तो उनके लिए नब्बे मार्क्स ही जो है रखा जाएगा। अब जो बिहार के लिए स्पेशली यहां पर संशोधन किया गया था, बोला गया था जैसे बिहार टेट जो दो हज़ार सत्रह के दिया है उसके अकॉर्डिंग अगर कोई सामान्य का है, मतलब जो वहां पे you are general है, कहां का, बिहार का, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, बिहार का जनरल, उसके परसेंट साठ परसेंट मार्क्स जरूरी है, किसमें, सी टेट में या बी टेट में, बिहार टेट में, ठीक है। तो साठ परसेंट मतलब नब्बे मार्क्स तो जनरल के लिए ये तो चाहिए। मेल कैंडिडेट को कोई राहत नहीं है जनरल का, चाहे वो आपका बिहार का हो मेल कैंडिडेट, चाहे आपका बिहार का हो, चाहे बिहार के बाहर का है, चाहे किसी अदर स्टेट का हो, यू पी या और अदर स्टेट का हो, तो उसके लिए कोई राहत नहीं है। हाँ, और बात करते हैं ओ बी सी बिहार में, ओ बी सी को और फीमेल के जनरल को, फीमेल का जो जनरल है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। यहां बोला गया ना कि देखो पिछड़ा वर्ग एवं सामान्य कोटि की महिला उम्मीदवार, मतलब सबके लिए यहां बोला गया, देखिए पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग एवं सामान्य कोटि के महिला उम्मीदवारों को पचपन, मतलब फीमेल आपकी सब ओ बी सी फीमेल, जो ओ बी सी की फीमेल भी होंगी, जनरल की फीमेल होंगी, सबके लिए पचपन परसेंट मार्क्स तय किया गया। मतलब कि अगर आपका सीटेट में बयासी नंबर, बयासी पॉइंट समथिंग होता है, तो बयासी नंबर के आसपास आप पाए हो तो आप फॉर्म फिल कर सकते हो। मतलब यहां पे ये कहने में तिरासी नंबर जिसने पाया होगा, ओ बी सी कैंडिडेट्स हो या फीमेल कैंडिडेट हो, वो बिहार के प्राइमरी की टीचर बन सकती हैं। तो अब ये पूछा जा रहा है कि सर मेरे तिरासी नंबर है और मैं यू पी से हूं, तो क्या मैं फॉर्म अप्लाई करूं? तो मेरे हिसाब से आप अप्लाई कर दीजिए, बाद में कुछ संशोधन होगा, क्योंकि अब आप अप्लाई करेंगी तो बिहार में फीमेल के लिए पचास परसेंट कोटा है, तो जाहिर सी बात है बिहार फीमेल के लिए कोटा है, ठीक है। तो आप लोग जब फीमेल यहां की भरेंगी वो you are में काउंट होंगी, ना कि फीमेल में। तो चांसेस अगर कुछ संशोधन के होंगे तो हो सकता है तिरासी वाले को एलिजिबल कर दिया जाए। तो ये बात ध्यान रखिएगा, ये बिहार में तो ये चीज चल रहा है कि ये बिहार में तिरासी वाले एलिजिबल होंगे, ठीक है, उसके लिए जरूरी नहीं है कि आपका, ठीक। हाँ, अब रही बात, ये मैंने फीमेल जनरल के लिए बताया, अगर आप ओ बी सी की फीमेल हैं, कहां की ओ बी सी की फीमेल आप किसी भी स्टेट की हो, ओ बी सी की फीमेल आप किसी भी स्टेट की हो, कोई भी स्टेट हो, कोई भी स्टेट है आपका, तो उसके लिए तो आपको बयासी नंबर ही चाहिए सीटेट में। ओ बी सी हो, एस सी एस टी हो, इनका कट ऑफ तो एक ही बनता है पचपन परसेंट, तो वो तो ऑल ओवर इंडिया ही लगता है, तो उसके लिए तो आपको पूछने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। हाँ, अब जनरल की जो फीमेल है उन्हें पूछे तो समझ में आता है कि जनरल की फीमेल का क्या होगा अगर उनके नब्बे मार्क्स नहीं है तो, ठीक है। तो वो चांसेस ये हो सकता है कि अगर आगे संशोधन हो गया तो ऐसे बिहार की तरह आपको ट्रीट किया जाए, लेकिन कम चांसेस हैं, एक होने के भी चांसेस है क्योंकि संशोधन हो रहा है, अब हम हंड्रेड परसेंट कुछ कहा नहीं जा सकता है, ये ध्यान रखिएगा। और बाकी नहीं तो नब्बे पर जो मार्क्स होता है वही लिया जाएगा, ज्यादा चांसेस यही है, ठीक है। बाकी बिहार है, कुछ भी हो सकता है, ये ध्यान रखिएगा। पहले कुछ बोलते हैं, बाद में कुछ और बोलते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया चीजें। अब वहीं पे अगर हम बात करें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और निःशक्त कोटि के लिए मात्र पचास परसेंट। अब CTET में कहीं भी एस सी एस टी के लिए अलग से कट ऑफ नहीं बनता है, वो जो कट ऑफ बनता है वो ओ बी सी, एस सी और एस टी के लिए बयासी मतलब पचपन परसेंट मार्क्स वही बनता है, और जनरल के लिए जो कट ऑफ बनता है CTET का वो आपका साठ परसेंट मार्क्स बनता है, मतलब नब्बे नंबर नब्बे मार्क्स बनता है साठ परसेंट तो ठीक। तो अब अगर CTET में एस सी एस टी को पचास परसेंट मांगा गया है, और कहां मांगा गया ये बिहार में खासकर, क्योंकि बिहार टेट के अनुसार दिया गया। तो इसका मतलब ये रहे कि जो यहां पर बोला जाए कि अगर एस सी एस टी यहां के हैं, ठीक है, यू पी के एस सी एस टी, अब वो बिहार में जब इंटर मारेंगे तो ये you are बन जाएंगे, तो उनके लिए ये चीज लागू नहीं होगा जैसा ये नोटिस में दिया गया है। बाकी आने वाले समय में अगर संशोधन हो जाता है तो पचास परसेंट मतलब जाहिर सी बात है, तो पंद्रह पचे पचहत्तर, मात्र पचहत्तर मार्क्स आपने अगर CTET में लाया होगा एस सी एस टी का कोई कैंडिडेट, तो बिहार वाला तो एलिजिबल है ही है। अगर बाहर के लिए किया गया तब तो वो भी एलिजिबल हो जाएगा, लेकिन अभी बाहर के लिए कुछ इस नोटिस के अकॉर्डिंग नहीं कह सकते हैं ऐसा, क्योंकि जब वो बंदा किसी अदर स्टेट का अपने कास्ट से आएगा बिहार में तो वो जनरल की तरह ट्रीट होता है। और ये जो चीजें चेंज चेंज की गई हैं वो बिहार से रिलेटेड चेंज किया गया, ये ध्यान रखिएगा। बाकी आगे आने वाले में वो थोड़ा सा लाइन लिख के संशोधन कर दें। तो इसीलिए फॉर्म सभी लोग भरो, जिनके नब्बे से कम मार्क्स हैं वो भी आप फॉर्म अप्लाई करो, ठीक है। अभी समय है, कुछ भी हो सकता है, तो इसके लिए निश्चिंत रहिए। तो अगर आपका मतलब मार्क्स ऐसा है कि तिरासी पा रहे हो, मतलब अस्सी से ऊपर पे आप जा रहे, तिरासी से ऊपर ही है आपके मार्क्स, तो आप फॉर्म फिल कर दो। हो सकता है मेनली फीमेल के ही क्वेश्चन है, मेल कैंडिडेट को तो कोई मतलब ही नहीं है भाई, उसके लिए तो नब्बे ही ना मार्क्स चाहिए, तो जाहिर सी बात है। तो फीमेल वालों के लिए हो सकता है कुछ राहत दिया जाए, वो आगे डिपेंड करे। और भी आपके अगर कोई प्रश्न है, अभी आपके अगर डाउट क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, तो आप अपने प्रश्न को कमेंट जरूर करिएगा, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी समस्याओं का समाधान किया जाए। और जिन बच्चों को तैयारी करना है, एक से लेकर पांच तक प्राइमरी की तैयारी करना है, तो आप Pariksha Plus ऐप जो है इंस्टॉल कर लें प्ले स्टोर से, ठीक है।
Pariksha plus app install कर लें प्ले स्टोर से, वहां पे आपको सीक्वेंस वाइज सभी सब्जेक्ट की क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट दिया गया है, मतलब उस पर कोई भी कॉस्ट नहीं है, सभी ओपन है सभी के लिए क्लास, वीडियो क्लास। लेकिन अगर आपको ई बुक चाहिए, मतलब किताब चाहिए आपको पी डी एफ के फॉर्म में, तो नाममात्र का शुल्क आपको थ्री नाइन नाइन देना है, उसमें आपको पूरी किताब मिल जाएगी। आप प्रिंट करा के, आपके पास समय कम है, अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। जो भी आपके दोस्त मित्र हों उनको भी ये वीडियो शेयर करिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और क्लास करना मत भूलिए। रोज शाम को सात बजे आपका बिहार की सात सेवन पी एम पी आपके क्लास होती है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए, तो इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।